नमस्कार, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, झारखंड में जल्द शुरू होने वाली है तैंतीस हजार पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया। झारखंड सरकार के निर्देश पर अब स्कूली शिक्षा विभाग तैंतीस हजार शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया भी जल्द शुरू करने वाली है। बता दें कि झारखंड के प्राथमिक स्कूलों में जनजातीय और स्थानीय भाषा की पढ़ाई जल्द ही शुरू होने वाली है। साथ ही प्रदेश के चौंतीस हजार आठ सौ सैंतालीस प्राथमिक विद्यालयों में पढ़ाई शुरू होगी, जिसके लिए झारखंड सरकार तैयारियों में जुट गई है। चंपई सरकार के निर्देश के बाद विभाग स्तर पर इसकी रूपरेखा को अंतिम रूप दिया जा रहा है। मीडिया की खबरों को माने तो कई नई योजनाओं को चंपई सरकार अगले तीन से चार माह में धरातल पर उतारेगी। झारखंड की भाषा और संस्कृति को संरक्षित करने के झारखंड सरकार का जोर है। बता दें कि झारखंड में प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के लिए बारह हजार तीन सौ चौदह दशमलव दो एक करोड़ रुपए बजट का प्रावधान किया गया है। झारखंड में 10 जून तक हीट वेव की चेतावनी। झारखंड में 10 जून तक यानी 7 जून से 10 जून के बीच झारखंड के अधिकतर जिलों में लू का प्रकोप देखा जाएगा। बता दें कि झारखंड के कम से कम 16 जिलों में 10 जून तक लू यानी हीट वेव चलेगी। मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो झारखंड के उत्तर पश्चिमी, मध्य, दक्षिणी तथा उससे सटे उत्तर पूर्वी भागों में कहीं-कहीं हीट वेव की स्थिति देखी जाएगी। हालांकि इस दिन दक्षिणी एवं मध्य भागों में कुछ इलाकों पर तेज हवाओं के साथ वज्रपात होने की भी संभावना है। मौसम केंद्र की माने तो 8 से 10 जून तक झारखंड के उत्तर पश्चिमी, मध्य, दक्षिणी और उससे सटे उत्तर पूर्वी भागों में कुछ इलाकों पर लू चलेगी। उत्तर पश्चिमी हिस्से में छः जिले आते हैं, दक्षिणी हिस्से में चार और मध्य झारखंड में छः जिले आते हैं। इस तरह से 16 जिलों में 8 से 10 जून तक हीट वेव चलने की संभावना है। मौसम विभाग ने कहा है कि झारखंड में अगले तीन दिन तक अधिकतम तापमान में धीरे-धीरे दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड वृद्धि होगी। आठ हजार रुपये रिश्वत लेते धराया मुखिया। झारखंड में एंटी करप्शन ब्यूरो ने झारखंड के गिरिडीह से बड़ी खबर है। यहां एंटी करप्शन ब्यूरो ने बड़ी कार्रवाई की है। बता दें कि अबुआ आवास योजना के लाभुक से घूस ले रहे एक मुखिया को एसीबी यानी एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने रंगे हाथ गिरफ्तार किया है। बता दें कि गिरिडीह जिले में बड़ी कार्रवाई करते हुए एंटी करप्शन ब्यूरो ने मुखिया को आठ हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथों दबोचा है। एसीबी की टीम ने गुरुवार को जमुआ प्रखंड के चरघरा पंचायत के मुखिया महावीर दास को आठ हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया। खबर है कि मुखिया की गिरफ्तारी के बाद इलाके में तरह-तरह की चर्चाएं हो रही हैं। झारखंड के लोहरदगा से बड़ी खबर है। यहां विवाद सुलझाने गए एएसआई की गोली मारकर हत्या। झारखंड के लोहरदगा से बड़ी खबर है।
यहाँ गुस्से में एएसआई की गोली मारकर एक सिपाही ने हत्या कर दी। खबर है कि मृतक का नाम धर्मेंद्र सिंह बताया गया है। वहीं आरोपी सिपाही का नाम आनंद सिंह मुंडा है। एएसआई की हत्या के बाद उसने पत्नी के समझाने पर पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया है। घटना लोहरदगा के रघुटोली स्थित एसपी आवास के पीछे क्या बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि चुनावी ड्यूटी से पहले जवान जिले में कंट्रोल रूम में तैनात था, जहां ड्यूटी से वे वापस लौटा था। बताया गया है कि आरोपी सिपाही का बुधवार देर रात पत्नी से किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया, जिसके बाद सिपाही ने पत्नी और बेटी को कमरे में बंद कर दिया, जिसके बाद पत्नी ने आसपास के पुलिस वालों की मदद मांगी, जिसके बाद तुरंत एएसआई धर्मेंद्र सिंह मौके पर पहुंच गए थे। इसी दौरान जवान भड़क गया और गोली चला दी। इसमें एएसआई धर्मेंद्र सिंह की मौत हो गई। अगले तीन दिन में महाराष्ट्र समेत देश के इन राज्यों में होगी मानसून की एंट्री। मौसम विभाग ने उत्तर पश्चिम भारत में शुक्रवार यानी 7 जून 2024 से कुछ स्थानों पर बारिश और आंधी की संभावना जताई है। आईएमडी ने कहा है कि असम और मेघालय में 7 जून से 8 जून के बीच भारी से लेकर बेहद भारी वर्षा होने की संभावना जताई है। आईएमडी ने बताया है कि दक्षिण पश्चिम मानसून महाराष्ट्र, दक्षिण छत्तीसगढ़ और दक्षिण ओडिशा में अगले तीन दिनों में पहुंच सकता है। मुंबई के कई इलाकों में बुधवार सुबह मानसून से पूर्व की पहली बारिश हुई है। मौसम विज्ञान विभाग के एक अधिकारी को माने तो दक्षिण पश्चिम मानसून के मध्य प्रदेश में 15 जून तक पहुंचने की संभावना है। ये सामान्य आगमन से दो दिन पहले है। मौसम विभाग ने कहा है कि उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में उष्ण लहर से लेकर गंभीर उष्ण लहर की स्थिति रहने की संभावना है। वहीं आईएमडी ने बताया कि 8 से 9 जून के दौरान मध्य प्रदेश, बिहार, ओडिशा और झारखंड के अलग अलग स्थानों में हीट वेव की स्थिति रहने की संभावना है। मौसम विभाग ने अगले पाँच दिनों के दौरान पूर्वी भारत, उत्तर प्रदेश और उत्तरी मध्य प्रदेश के अलग अलग इलाकों में हीट वेव की स्थिति जारी रहने की संभावना जताई है। स्टेटस अपडेट को लेकर व्हाट्सएप ने पेश किया कमाल का फीचर, बदल जाएगा पूरा इंटरफेस। व्हाट्सएप भारत में सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाले इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म में से एक है। कंपनी समय समय पर इस ऐप के लिए एक के बाद एक फीचर भी रोल आउट करती रहती है। हाल ही में कहा गया था कि मेटा के स्वामित्व वाला प्लेटफॉर्म स्टेटस अपडेट ट्रे को फिर से डिज़ाइन करने की योजना बनाने जा रहा है और अब ताज़ा खबरें बताती हैं कि कंपनी ने इसे रोल आउट करना शुरू कर दिया है। इसका मतलब साफ है कि आपका व्हाट्सएप स्टेटस अपडेट इंटरफेस जल्द ही बदलने वाला है, जो काफ़ी अलग दिख सकता है।
डब्ल्यू आई बीटा इन्फो द्वारा शेयर किए गए स्क्रीनशॉट के अनुसार यूजर दूसरों के व्हाट्सएप स्टेटस अपडेट को बड़े वर्टिकल थंबनेल में देख पाएंगे। इसका मतलब है कि उन्हें स्टेटस अपडेट में दूसरे यूजर द्वारा पोस्ट किए गए अपडेट को बिना उसे खोले ही बेहतर तरीके से देखने को मिलेगा। अभी तक हम सिर्फ थंबनेल में स्टेटस अपडेट का प्रीव्यू देखते हैं जो यूजर की प्रोफाइल फ़ोटो के साइज का होता है, इसलिए बिना स्टेटस खोले यह पता लगाना काफ़ी मुश्किल है कि उन्होंने क्या पोस्ट किया है। लेकिन इस नए फीचर से आपको दूसरे यूजर का व्हाट्सएप स्टेटस खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। 9 जून को प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे नरेंद्र मोदी। मीडिया की खबरों को माने तो 9 जून की शाम 6 बजे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। मीडिया रिपोर्ट के हवाले से खबर है कि निवर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 जून को पीएम पद की शपथ लेंगे। बता दें कि एनडीए की जीत के बाद केंद्र में एक बार फिर सरकार गठन की तैयारी शुरू हो गई है। इससे पहले शपथ ग्रहण की तारीख 8 जून को निर्धारित की गई थी, लेकिन मीडिया की खबरों से ये खबर सामने आ रही है कि अब तिथि में बदलाव कर इसे 9 जून कर दिया गया है। बता दें कि 18वीं लोकसभा चुनाव में किसी भी दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला है। चुनाव रिजल्ट में बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। हालांकि उसके पास भी अभी पूर्ण बहुमत से 32 सीटें कम है। ऐसे में बीजेपी अपने गठबंधन के सहयोगियों जी हां सहयोगियों के साथ मिलकर सरकार गठन कर रही है। इधर नई सरकार के गठन को लेकर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के आवास पर बीजेपी ने नेताओं ने बैठक की। बैठक में सरकार गठन को लेकर चर्चा की गई। बैठक में अमित शाह और राजनाथ सिंह समेत बीजेपी के कई नेता शामिल हुए। बता दें कि इस बैठक में भावी मंत्रिपरिषद के गठन में एनडीए के घटक दलों की भागीदारी सहित अन्य मुद्दों पर जी हां मुद्दों पर चर्चाएं हुई हैं। हालांकि अभी राष्ट्रपति भवन की ओर से शपथ ग्रहण की तिथि फाइनलाइज नहीं हुई है। प्रधानमंत्री पद की शपथ लेते ही नरेंद्र मोदी पंडित नेहरू के लगातार तीन बार पीएम वाले रिकॉर्ड की बराबरी कर लेंगे। नई सरकार के शपथ से पहले 7 जून को एनडीए की एक अहम बैठक है। सीबीएसई रिजल्ट के मार्कशीट में सामने आई गड़बड़ी, स्कूलों को फिर से करना होगा मूल्यांकन। सीबीएसई यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने सीबीएसई रिजल्ट में प्रैक्टिकल एवं थ्योरी मार्क्स के बीच बड़ा अंतर पाया है। उसके बाद सीबीएसई ने कुछ स्कूलों को फिर से प्रैक्टिकल एग्जाम का इंटरनल असेसमेंट करने की सलाह दी है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को एडवांस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए सीबीएसई के संबद्ध 500 विद्यालयों में कुछ विषयों के 50 प्रतिशत या इससे ज़्यादा विद्यार्थियों को थ्योरी एवं प्रैक्टिकल परीक्षा में मिले अंकों में बड़ी गड़बड़ी मिली है। प्रैक्टिकल व थ्योरी मार्क्स में बड़ा अंतर पाया गया है।
विद्यालयों से कहा गया है कि वे फिर से प्रैक्टिकल के मूल्यांकन में निष्पक्षता एवं सटीकता को प्राथमिकता दें और यह सुनिश्चित करें कि प्रक्रिया ठीक से पूरी हो और विद्यार्थियों की एकेडमिक्स में जरूरी परिवर्तन करें। दरअसल सीबीएसई ने बीते वर्ष के रिजल्टों के आंकड़ों के आधार पर सीबीएसई से संबंधित लगभग 500 विद्यालयों में 50 प्रतिशत या उससे ज़्यादा विद्यार्थियों के बीच कुछ विषयों में थ्योरी और प्रैक्टिकल अंकों के बीच महत्वपूर्ण अंतर पाया। बोर्ड ने यह अंतर परिणामों का विश्लेषण करने के लिए उपयोग किए गए एडवांस्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल के उपयोग में पाया है। हालांकि सीबीएसई सचिव ने कहा है कि यह अंतर विद्यालयों में प्रैक्टिकल परीक्षाओं के दौर सावधानीपूर्वक मूल्यांकन की आवश्यकता को दर्शाता है। उसके बाद बोर्ड ने ऐसे विद्यालयों को अपनी इंटरनल असिस्टेंट प्रोसेस का दोबारा रिव्यू करने की सलाह को लेकर एक नोटिस जारी किया है। सीबीएसई द्वारा जारी सलाह वाले नोटिस में कहा है, इसका उद्देश्य अधिक मजबूत, पारदर्शी एवं विश्वसनीय मैकेनिज्म को लागू करना है, जिससे यह सुनिश्चित हो सके कि मूल्यांकन प्रक्रिया यथार्थवादी हो एवं विद्यार्थियों की शैक्षणिक यात्रा में पर्याप्त मूल्य जोड़े।